लगतार बदलते मौसम के कारण अब दुर्वजिले में डेंगू, पीलिया, डैरिया, मलेरिया के बाद अब स्वाइन फ्लू ने भी दुर्वजिले में दस्तक दे दी है स्वाइन फ्लू से एक की मौत होने के बाद दो और मरीज मिले हैं दो मरीज स्वाइन फ्लू के और मिले हैं, उनका इलाद सेक्टर 9 अस्पताल में चल रहा है। वहीं सेक्टर 9 अस्पताल में कर्मचारी, मरीज, वह आने वाले रिष्टेदार भी मास्क लगा कर नज़र आ रहे हैं। स्वाइन फ्लू को लेकर लोगों में दहशत का महल है, मौसम में बदलाव की वज़े से शहर में वाइरल फीवर वा खासी सर्दी की शिकायत है, ऐसे मरीजों को ऐसोलेशन वार्ड में रखा गया है। स्वाइन फ्लू से संक्रमित हो सकता है, फ्लू हवा में हैं इस वज़े से इसका संक्रमान आसान हो गया है। चिकित्सा दिकारी डॉक्तर प्याम सिंग ने बताया कि स्वाइन फ्लू से बचाओ के लिए एक खास ध्यान देने की जरुरत है, लोगों को स्वचता पर खास ध्यान देना है। इसमें चीकते वक्त नाक को ढखना, खासते वक्त रुमाल का इस्तिमाल करना, स्वाइन फ्लू से बचाओ के लिए आख नाक मुझ को छूने से बचना चाहिए। प्रदीप महंती, जिनका इलाज इस सक्नाइन हास्पिटल में चल रहा है, और दुसरा रिहांस था, वो आज डिश्चार्ज हो गया। बचने के लिए हमको साफ सफ़े हमको बहुत जरूई है, और उसमें निरंतर हमको हाथ धोते रहना चाहिए, और भरपूर पॉस्टिक भोजन का सेवन करना चाहिए, और हाथ बार बार धोई है, और भरपूर नेन लीजे और अच्छा भोजन करना पड़ेगा। इसमें तिनों में ट्रेवलिंग हिस्टित है नहीं, लोकल कोई हास्पिटल इंप्रेक्शन होगा, वहाँ से भी हो सकता है।